हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 7 अप्रैल। 7 अप्रैल से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन बनते हैं सारे इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों इन 10 मिनट में हम क्या करने वाले हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। जो लास्ट डे जो क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर जानेंगे, वो भी डिटेल में, और रिवीजन करेंगे लास्ट डे के 10 क्वेश्चन का, और आज के 10 क्वेश्चन करंट अफेयर्स के देखेंगे, और, और लास्ट में क्वेश्चन ऑफ the day देखेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट में देना होगा। मतलब टोटल हम 22 क्वेश्चन डेली देखते हैं। बस दोस्तों आपका सपोर्ट चाहिए इसे अच्छा बनाने के लिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं कल के क्वेश्चन का आंसर। मानव अधिकार परिषद मतलब एचआरसी ह्यूमन राइट्स काउंसिल सलाहकार समिति के पहले भारतीय अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया था अजय मल्होत्रा को। यहाँ पे राइट आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन थर्ड। तो अजय मल्होत्रा मानव अधिकार परिषद की सलाहकार समिति के अध्यक्ष के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय अध्यक्ष बन गए हैं। और यहाँ पे हम बात करें ह्यूमन राइट्स काउंसिल के हेडक्वार्टर की, तो ये जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। अब स्टार्ट करते हैं कल के क्वेश्चन का रिवीजन। 17वीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक की जो अध्यक्षता है वो कौन सा देश करेगा? तो इसकी जो अध्यक्षता है वो करने वाला है श्रीलंका। राइट आंसर है ऑप्शन 2। किस संस्था ने world in 2030 public survey report को जारी किया है? तो इसे जारी किया है यूनेस्को ने। राइट आंसर है ऑप्शन 4। शंघाई रैंकिंग 2020 के अनुसार भारत में सर्वश्रेष्ठ उच्च शिक्षा संस्थानों में पहले स्थान पर कौन है? तो पहले स्थान पर है दोस्तों आईआईएससी बेंगलुरु, मतलब भारतीय विज्ञान संस्था। अब क्वेश्चन है कि हाल ही में राधेश्याम खेमका का निधन हो गया है, उनका संबंध निम्न में से किस से है? तो इनका जो संबंध है वो दोस्तों गीता प्रेस से है। ये यह गीता प्रेस के अध्यक्ष थे। मैरीटाइम डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 5 अप्रैल को। राष्ट्रीय समुद्री दिवस प्रत्येक वर्ष 5 अप्रैल को मनाया जाता है। हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने एच वन बी वीजा पर लगे प्रतिबंध को समाप्त कर दिया है? तो ये दोस्तों है अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन। कलिंग रत्न सम्मान 2021 से किसे सम्मानित किया है? तो ये सम्मानित किया गया था विश्वभूषण हरिचंदन को। राइट आंसर है ऑप्शन 2। संयुक्त सैन्य अभ्यास गैसवैक्स 21 में अमेरिका के अलावा और कौन सा देश शामिल हो गए? तो दोस्तों ये शामिल होने वाले हैं बेल्जियम, फ्रांस, जापान, ये तीनों देश इस सैन्य अभ्यास में शामिल होने वाले हैं। हाल ही में किस राज्य के गृह मंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दिया है? तो ये दोस्तों है महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। रिवीजन का लास्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में सबसे सस्ते एलईडी बल्ब प्रदान करने के लिए किस योजना को शुरू किया है? तो ये योजना है दोस्तों ग्राम उजाला योजना। राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड। और सबसे पहले दोस्तों अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें, क्योंकि आपको टाइम से नोटिफिकेशन मिलता रहे।
अब स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारत के 48वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया है एन वी रमना को। राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर। ये है दोस्तों एन वी रमना। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने निवर्तमान सीजेआई मतलब chief justice of India S A Bobde द्वारा की गई सिफारिश को स्वीकार करते हुए न्यायमूर्ति एन वी रमना को भारत का अड़तालीसवां मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। न्यायमूर्ति रमना का जो कार्यकाल है वो 26 अगस्त 2022 तक होगा। और दोस्तों 17 फरवरी 2014 को उच्च न्यायालय में अपनी पदोन्नति से पहले न्यायमूर्ति रमना दिल्ली उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको याद रखना है भारत के 48वें मुख्य न्यायाधीश एन वी रमना हो गए। क्वेश्चन है दोस्तों, ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं अंशुमन सिंघानिया। राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर। ये है दोस्तों अंशुमन सिंघानिया। तो यहाँ पे बात हो रही है दोस्तों ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चर एसोसिएशन की, तो इसके जो उपाध्यक्ष है वो मोहन कुमार को नियुक्त किया है और जो अध्यक्ष है वो अंशुमन सिंघानिया को नियुक्त किया है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं एटीएमए की, मतलब ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चर एसोसिएशन की। यह संगठन भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रमुख टायर कंपनियों में से 11 बड़ी कंपनियों एवं पंचानवे फीसदी भारतीय टायर उत्पादन का प्रतिनिधित्व करता है और इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में स्थित है और इसके अध्यक्ष कौन है? अंशुमन सिंघानिया और उपाध्यक्ष मोहन कुमार है। ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन है, वजोसा ओस्मानी साद्रोयू किस देश की नई राष्ट्रपति बनी है? तो ये बनी है दोस्तों कोसोवा की। राइट आंसर है ऑप्शन फोर। ये है दोस्तों वजोसा ओस्मानी। और दोस्तों ये जो कोसोवा देश है ये यूरोप महाद्वीप में स्थित है। ये है दोस्तों यूरोप महाद्वीप। अब हम यहाँ पे देखते हैं कोसोवा की लोकेशन। ये है दोस्तों कोसोवा, आप देख सकते हो कोसोवा की लोकेशन। ये दोस्तों कोसोवा यूरोप महाद्वीप में स्थित है। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कोसोवा की, तो ये यूरोप महाद्वीप में स्थित है और इसकी राजधानी परिसिटिना है और इसकी करेंसी यूरो है। और वर्तमान में कोसोवा के जो प्रधानमंत्री है उनका नाम क्या है? अल्बिन कुर्ती है। और जो राष्ट्रपति बनी है वो कौन है? वजोसा ओस्मानी। तो आपको याद रखना है वजोसा ओस्मानी साद्रोयू ये कोसोवा की राष्ट्रपति बनी है। यह है दोस्तों इनकी तस्वीर। क्वेश्चन है, भारत का पहला चौदह लेन वाला एक्सप्रेस वे कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है Delhi Meerut expressway. Right answer है यहाँ पे option one, Delhi Meerut expressway. यह एक्सप्रेस वे पूरी तरह सिग्नल फ्री होगा और इस एक्सप्रेस वे पर कुतुब मीनार, अशोक स्तंभ जैसे स्मारक चिन्ह भी लगाए जाएंगे। और साथ ही दोस्तों इस एक्सप्रेस वे के दोनों तरफ वर्टिकल गार्डन भी विकसित किए जाएंगे और इसके दोनों तरफ ढाई मीटर का साइकिल ट्रैक भी बनाया जाएगा।
और साथ ही ऊर्जा की बचत के लिए सोलर सिस्टम से जलने वाली लाइटें का प्रयोग भी इसमें किया जाएगा। तो आपको याद रखना है ये कौन सा एक्सप्रेसवे, तो ये दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे है। कर्नाटक लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं शिवशंकरप्पा एस साहूकार। राइट आंसर है यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन वन। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कर्नाटक राज्य की। तो इसकी जो राजधानी है वो बेंगलुरु है और कर्नाटक के वर्तमान में मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा है। ये है दोस्तों बी एस येदियुरप्पा। और कर्नाटक के जो गवर्नर है वो वजुभाई वाला है, ये है वजुभाई वाला। और कर्नाटक के मुख्य न्यायाधीश की बात करें तो ये अभय श्रीनिवासन ओका है। और कर्नाटक की जो लोकसभा सीट है वो 28 है, राज्यसभा सीट 12 है और विधानसभा सीट 224 है। तो आपको याद रखना है कर्नाटक लोक सेवा आयोग के जो नए अध्यक्ष है वो शिवशंकर अप्पा एस साहूकार होंगे। किस राज्य की सरकार ने कोरोना टीकाकरण कराने वाले को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से अनूठी उपहार योजना को शुरू किया है? तो ये कौन सा राज्य है दोस्तों? ये है उत्तर प्रदेश राज्य। राइट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन वन। और यहाँ पे हम बात करते हैं अनूठी उपहार योजना का जो उद्देश्य है वो क्या है? कोरोना टीकाकरण कराने वाले को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से योगी सरकार ने विश्व स्वास्थ्य दिवस के अवसर पर अनूठी योजना का संचालन करने जा रही है, जिसके तहत दोस्तों क्या होगा, प्रदेश के तीन वर्गों में विभाजित सर्वाधिक टीकाकरण कराने वाले जिलों को लॉटरी सिस्टम से उपहार दिए जाएंगे। तो आपको याद रखना है अनूठी उपहार योजना उत्तर प्रदेश राज्य ने शुरू की है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश राज्य की, तो इसकी जो राजधानी है वो लखनऊ है और वर्तमान में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है, गवर्नर आनंदीबेन पटेल है और, और मुख्य न्यायाधीश गोविंद माथुर है। ये और दोस्तों यहाँ पे लोकसभा जो सीट है वो 80 है, राज्यसभा सीट 31 है और विधानसभा सीट 404 है। क्वेश्चन है कोरोना वायरस के कारण 2021 में होने वाले टोक्यो ओलंपिक से बाहर होने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है उत्तर कोरिया। राइट आंसर गया ऑप्शन टू। तो यहाँ पर बात हो रही है टोक्यो ओलंपिक की, तो इसका जो आयोजन है वो जापान टोक्यो में होने वाला है। और विश्व में जो ओलंपिक खेलों को रेगुलेट करता है वो कौन है? आईओसी, मतलब इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है, ये रेगुलेट करता है ओलंपिक खेलों को। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की, तो इसकी जो स्थापना है वो 23 जून अठारह सौ चौरानवे को की गई थी और इसका जो मुख्यालय है वो लुसाने स्विट्जरलैंड में स्थित है और वर्तमान में अध्यक्ष थॉमस बाच है, ये आपको याद रखना। तो टोक्यो ओलंपिक से बाहर होने वाला देश कौन सा बन गया है? उत्तर कोरिया बन गया है। क्वेश्चन है रामायण संग्रहालय और सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो इसकी जो स्थापना है वो उत्तर प्रदेश के बाराबंकी में की जाएगी। तो राइट आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन फोर।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक रामायण संग्रहालय और सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना की बात कही है। यह केंद्र बाराबंकी के रामसनेही घाट पर 10 एकड़ भूमि पर बनाया जाएगा। और, और यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, भगवान राम के संपूर्ण जीवन का भव्य और दिव्य दर्शन प्राप्त हो गए। और इस संग्रहालय में रूस, जापान, इंडोनेशिया, मलेशिया, थाईलैंड और आदि जगहों की कठपुतलियों के माध्यम से रामायण को प्रस्तुत भी किया जाएगा। यहाँ पे क्वेश्चन है कि हाल ही में वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए तीसवां जीडी बिरला पुरस्कार किसे मिला है? तो ये मिला है सुमन चक्रवर्ती को। राइट आंसर होगा ऑप्शन टू, ये है दोस्तों सुमन चक्रवर्ती। प्रोफेसर सुमन चक्रवर्ती को इंजीनियरिंग विज्ञान में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए वैज्ञानिक अनुसंधान के के लिए तीसवें जीडी बिरला पुरस्कार गया है। और ये दोस्तों भारतीय प्रौद्योगिकी संस्था मतलब आईआईटी खड़गपुर के मैकेनिकल इंजीनियर विभाग में एक संकाय सदस्य है। आपको याद रखना है तीसवां जीडी बिरला पुरस्कार ये किसे दिया गया है? सुमन चक्रवर्ती को। आज का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर साल किस दिन को विकास और शांति हेतु अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये दिवस दोस्तों 6 अप्रैल को मनाया जाता है। राइट आंसर है ऑप्शन वन। और यहाँ पर दोस्तों बात हो रही है संयुक्त राष्ट्र की मतलब यूनाइटेड नेशन की, तो इसकी जो स्थापना है वो 24 अक्टूबर 1945 को की गई थी और प्रत्येक वर्ष 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन डे भी मनाया जाता है। और इसके जो मुख्यालय मतलब यूएन के मुख्यालय की बात करें तो ये न्यूयॉर्क में स्थित है और महासचिव एंटोनियो गुटेरस है। ये है दोस्तों एंटोनियो गुटेरस। और इसके सदस्य देश कितने हैं तो 193 है। और आधिकारिक भाषा कौन कौन सी है तो अरबी, चाइनीज, रशियन, फ्रेंच, स्पेनिश तथा अंग्रेज, ये आधिकारिक भाषा है यूएन की। और अब देख लेते हैं दोस्तों question of the day, FIFA महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी निम्नलिखित में से कौन सा देश करेगा? ऑप्शन वन है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन टू है न्यूजीलैंड और ऑप्शन थ्री है ए और बी दोनों और ऑप्शन फोर है इनमें से कोई नहीं। इसका जवाब आपको देना है। और दोस्तों यहाँ पर साथ ही FIFA का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है ये भी आपको बताना है। तो दोस्तों आज का वीडियो लेक्चर यहीं पर एंड होता है। अगर ये वीडियो लेक्चर आपको अच्छा लगता हो तो इसे जरूर लाइक करिएगा दोस्तों, क्योंकि आपकी एक एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को शेयर जरूर करिए जिससे कि ये सभी लोग तक पहुंच सके। Thank you so much guys for watching this video.